सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप सेंट्रल बैंक का KYC अपडेट कर पाएंगे घर बैठे ऑनलाइन तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से। अगर दोस्तों अगर आपका भी यहाँ पर सेंट्रल बैंक में अगर आपका अकाउंट है, आप सेंट्रल बैंक अकाउंट का अगर ग्राहक हैं और आपको यहाँ पर बैंक नहीं जाना है और बैंक जाने के बाद भी अगर आपका KYC कंप्लीट नहीं हो पाता है भीड़ की वजह से या फिर किसी भी कारण से, तो यहाँ पर दोस्तों फाइनली अपडेट आ चुका है। ओनली फॉर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए आपके बैंक अकाउंट में और आपका यहाँ पर KYC अपडेट हो जाएगा। जिस तरीके से मैंने यहाँ पर KYC अपडेट किया है, ओनली फॉर एक नंबर पर आपको मैसेज करना होगा यस टाइप करके और यहाँ पर आपका इस तरीके से KYC कंप्लीट हो जाएगा। तो कौन सा नंबर है, किस तरीके से हम करेंगे, आपसे दोस्तों रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आपको अच्छे तरीके से पहले वॉच कर लेना है, उसके बाद ही यहाँ पर आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दे। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल घंटी को भी ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो चलिए आपका ना टाइम लेते वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना, जस्ट आपको यहाँ पर आना है मैसेज बॉक्स में। उसके बाद यहाँ पर आपको जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर न्यू चैट जो ऐड करने का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस वाले सेक्शन में आपको टाइप करना है। पता नहीं दोस्तों आपके पास कौन सा फ़ोन है। उसके बाद यहाँ पर आप सभी को कहीं पर भी प्लस का ऑप्शन देखने को मिलेगा या फिर सेंड मैसेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जस्ट आप उसमें टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन निकल के आ जाएगा। आपको दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन में एक नंबर दिख रहा होगा, इस तरीके से यहाँ पर आपको इस नंबर को नोट करना है। नोट करने के बाद जस्ट मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। इसको कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम चले जाएंगे मैसेज बॉक्स वाले सेक्शन में। उसके बाद यहाँ पर हम इस नंबर को टाइप करेंगे और डन में क्लिक करेंगे। डन में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओनली फॉर आपको कैपिटल लेटर में यहाँ पर आपको टाइप करना है वाई ए एस एस और आपको सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद दोस्तों आपके सामने फाइनली इस तरीके से मैसेज आ जाएगा। मैंने यहाँ पर अपना कल ही किया था, मैं आप सभी को यहाँ पर सिर्फ बता रहा था यहाँ पर आप सभी किस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका अगर कुछ देर में ही लगभग 10 से 15 मिनट के अंदर आपके मोबाइल नंबर पर इस तरीके से मैसेज आ जाएगा, your KYC, your request for KYC updation for your customer ID यहाँ पर आपका दिखाएगा। कस्टमर आईडी यहाँ पर आपका लास्ट का चार अंक होगा। Is successful and updated in your our record, यहाँ पर आपका इस तरीके से सी बी ओ एल यहाँ पर आपको इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप सेंट्रल बैंक का KYC कंप्लीट कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पर आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, उसके बाद ही यहाँ पर आपका इस तरीके से मैसेज सेंड हो पाएगा और आप ऑनलाइन घर बैठे यहाँ पर इस तरीके से सेंट्रल बैंक का KYC अपडेट कर पाएंगे। तो दोस्तों I hope video को पसंद आया होगा, सारा चीज़ क्लियर समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।